हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 7 March 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 7 March 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में मूल्य आधारित खेल शिक्षा को मजबूत करने के लिए एनएडीए ने किसके साथ समझौता किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एनसीईआरटी। तो हाल ही में मूल्य आधारित खेल शिक्षा को मजबूत करने के लिए एनएडीए ने एनसीईआरटी के साथ समझौता किया है। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी और राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने स्कूली बच्चों और शिक्षकों के बीच मूल्य आधारित खेल शिक्षा को मजबूत करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। इसके तहत खेल मूल्यों और नैतिकता पर एक सुलभ प्रारूप में ई सामग्री विकसित की जाएगी। एनएडीए भारत का राष्ट्रीय संगठन है जो खेल के सभी रूपों में डोपिंग नियंत्रण कार्यक्रम को बढ़ावा देने और निगरानी के लिए उत्तरदायी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड के इतिहास में पहली महिला विधायक कौन बनी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हेकानी जाखलू। ये है हेकानी जाखलू और यही नागालैंड के इतिहास में पहली महिला विधायक बनी है। नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी की हेकानी जाखलू ने नागालैंड विधानसभा की पहली महिला विधायक बनकर इतिहास रचा। उन्हें 2023 नागालैंड विधानसभा चुनावों में दीमापुर थर्ड निर्वाचन क्षेत्र से विजेता घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे BS banker of the year 2022 पुरस्कार के लिए चुना गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शशिधर जगदीशन। ये हैं शशिधर जगदीशन और इन्हें ही BS banker of the year 2022 पुरस्कार के लिए चुना गया है।
एचडीएफसी बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी शशिधर जगदीशन को Business Standard Banker of the Year 2022 चुना गया है। यह पुरस्कार उन्हें बैंक के मजबूत प्रदर्शन को बनाए रखते हुए प्रौद्योगिकी के संबंधित चुनौतियों के सफल नेविगेशन के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में गंगा के तट पर अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऋषिकेश। तो हाल ही में ऋषिकेश शहर में गंगा के तट पर अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 आयोजित किया गया है। उत्तराखंड पर्यटन विकास परिषद की ओर से आयोजित अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 का विधिवत शुभारंभ मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा ऋषिकेश में गंगा तट पर किया गया। अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 ऋषिकेश में 1 मार्च से 7 मार्च 2023 तक आयोजित किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 इस वर्ष भारत पर्व का मुख्य आकर्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइम इंटरनेशनल रेसिडेंशियल इंडेक्स 2022 के अनुसार लग्जरी आवास में मूल्य वृद्धि में मुंबई विश्व में कौन से स्थान पर है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सैंतीसवें स्थान पर। तो प्राइम इंटरनेशनल रेसिडेंशियल इंडेक्स 2022 के अनुसार लग्जरी आवास में मूल्य वृद्धि में मुंबई विश्व में सैंतीसवें स्थान पर है। लग्जरी घरों की कीमतों में उतार चढ़ाव की वैश्विक सूची में मुंबई बानवें स्थान से सैंतीसवें स्थान पर पहुंच गया, क्योंकि शहर ने 2022 के कैलेंडर वर्ष के दौरान 6.4% की वृद्धि देखी। संपत्ति सलाहकार नाइट फ्रैंक ने वर्चुअल रूप से द वेल्थ रिपोर्ट 2023 जारी की, जिसमें मुंबई सैंतीसवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अपना अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर स्थापित करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय कौन सा बन गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डीकिन विश्वविद्यालय। तो भारत में अपना अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर स्थापित करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय डीकिन विश्वविद्यालय बन गया है। डीकिन विश्वविद्यालय जो ऑस्ट्रेलिया का एक प्रमुख विश्वविद्यालय है, गिफ्ट सिटी गुजरात में एक अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिषद स्थापित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्वीकृति प्राप्त करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय ने किस राज्य में लिथियम के भंडार की खोज की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। तो हाल ही में परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय ने मध्य प्रदेश में लिथियम के भंडार की खोज की है। अब जानते हैं मध्य प्रदेश राज्य के बारे में। मध्य प्रदेश जो राज्य है इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मऊगंज किस राज्य का तिरपनवां जिला बनाया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। तो हाल ही में मऊगंज मध्य प्रदेश राज्य का तिरपनवां जिला बनाया जाएगा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में ऐलान किया है कि मऊगंज को राज्य का तिरपनवां जिला बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस पड़ोसी देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बांग्लादेश। तो भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। बांग्लादेश सरकार ने देश में सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए और इसका लक्ष्य 2030 के अंत तक 4000 मेगावाट और ऊर्जा का उत्पादन करना है। अब जानते हैं बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश जो है वो एशिया महाद्वीप में स्थित है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। बांग्लादेश की मुद्रा है बांग्लादेशी टका और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के कडप्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। तो हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य के कडप्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई है। अब जानते हैं आंध्र प्रदेश राज्य के बारे में। आंध्र प्रदेश जो राज्य है इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं एस अब्दुल नज़ीर। तो एक बार सभी प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में मूल्य आधारित खेल शिक्षा को मजबूत करने के लिए एन ए डी ए ने किसके साथ समझौता किया है? तो हाल ही में मूल्य आधारित खेल शिक्षा को मजबूत करने के लिए एन ए डी ए ने एन सी ई आर टी के साथ समझौता किया है। नागालैंड के इतिहास में पहली महिला विधायक कौन बनी है? तो हेकानी जाखलू नागालैंड के इतिहास में पहली महिला विधायक बनी हैं। किसे B S banker of the year 2022 पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो श्रीधर जगदीशन को B S banker of the year 2022 पुरस्कार के लिए चुना गया है।
किस शहर में गंगा के तट पर अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 आयोजित किया गया है? तो ऋषिकेश शहर में गंगा के तट पर अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 आयोजित किया गया है। Prime international ready residential index 2022 के अनुसार लग्जरी आवास में मूल्य वृद्धि में मुंबई विश्व में कौन से स्थान पर है? तो प्राइम इंटरनेशनल रेसिडेंशियल इंडेक्स 2022 के अनुसार लग्जरी आवास में मूल्य वृद्धि में मुंबई विश्व में सैंतीसवें स्थान पर है। भारत में अपना अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर स्थापित करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय कौन सा बन गया है? तो भारत में अपना अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर स्थापित करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय डीकन विश्वविद्यालय बन गया है। हाल ही में परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय ने किस राज्य में लिथियम के भंडार की खोज की है? तो हाल ही में परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय ने मध्य प्रदेश राज्य में लिथियम के भंडार की खोज की है। हाल ही में मऊगंज किस राज्य का तिरपनवां जिला बनाया जाएगा? तो हाल ही में मऊगंज मध्य प्रदेश राज्य का तिरपनवां जिला बनाया जाएगा। भारत के किस पड़ोसी देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में किस राज्य के कडप्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई है? तो हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य के कडप्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई है। तो हमने सभी प्रश्नों का रिवीजन अच्छी तरह से कर लिया है। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी सायंतन दास। तो हाल ही में भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर सायंतन दास बन गए हैं। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किस पेमेंट ऐप पर तीन दशमलव जीरो छः करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।